ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर। जय जय जय
बजरंग बली का दिन मंगलवार।
जय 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 बजरंग बली, जय जय जय
मंगलवार के व्रत से होगा बेड़ा पार।
महावीर हनुमान गोसाई, महावीर
कैसे होगा मंगल ग्रह शांत?
तुम्हारी याद भली। जय जय
जानिए मंगलवार व्रत का पूरा विधि विधान।
जय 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 बजरंग बली।
संकट मोचन संग मिलेगा देवी दुर्गा का आशीर्वाद।
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Aaj Tak, आपके साथ हूं मैं नेहा बाथम। बजरंग बली का दिन यानी कि मंगलवार का दिन और उनके भक्तों के लिए आज धर्म की इस खास पेशकश में हम आपके लिए लेकर आए हैं मंगलवार व्रत का पूरा विधि विधान। कहते हैं मंगलवार का दिन बजरंग बली और मां दुर्गा से जुड़ा हुआ है, लेकिन इस व्रत को लेकर लोगों के मन में कई तरह के सवाल होते हैं, जैसे कि बाल ब्रह्मचारी के इस व्रत को स्त्रियां रख सकती हैं या फिर नहीं, कैसे करनी है बजरंग बली की उपासना, साथ ही इस व्रत का उद्यापन कब और कैसे किया जाए। इन तमाम सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है राजकुमार शास्त्री जी। शास्त्री जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो चलिए सबसे पहले शास्त्री जी से यही जान लेते हैं कि इस व्रत की महिमा क्या है। बताइए शास्त्री जी।
देखिए, व्रत की महिमा को सबसे पहले तो आप ये जानें कि मंगल, मंगलवार ये दो चीजें हैं जिसका अर्थ होता है सभी प्रकार से कल्याण करने वाला, और मंगल का अर्थ है हनुमान जी की उपासना, भगवती दुर्गा की उपासना और अष्ट महालक्ष्मी की उपासना। अगर आप ये तीन उपाय या तीन उपासना मंगलवार को करते हैं तो फिर आपका कल्याण करने में कोई दुनिया की ताकत नहीं है, ग्रह नहीं है जो आपको रोक सके।
और इस दिन जो व्रत किया जाता है उसका क्या कुछ विधि विधान है, किस तरह से किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये हमारे दर्शकों को बताइए।
सबसे पहले आप ये समझें कि कोई भी व्रत होता है उसका एक नियम होता है, सिस्टम। और मंगलवार की बात करते हैं तो सुबह उठ करके स्नान करके व्रत करने का संकल्प करना चाहिए। संकल्प का विधान है कि हाथ में जल लेकर के ओम मंगलाय नमः तुम शरणे अर्पणम अस्तु, इस प्रकार से उच्चारण करते हुए जल को जमीन पर, भूमि पर छोड़ देना चाहिए और मंगल देवता श्री हनुमान जी और भगवती दुर्गा की उपासना ध्यान करना चाहिए। धूप दीप अक्षत पुष्प अर्पित करें और जो मंत्र दे रहा हूं इस मंत्र का ओम हुं हौं क्रीं भौमाय क्राम क्रौम स्वाहा, ये मंत्र है। इस मंत्र का 21 बार उच्चारण करना चाहिए और जप का विधान इसके बाद आरंभ करें। दिन भर संयम पूर्वक व्रत कर और मानसिक रूप से इस मंत्र को आप अहर्निश भी इसका उच्चारण जाप कर सकते हैं। व्रत के दौरान ये ध्यान रखें कि फलाहार, दूध का सेवन कर सकते हैं और शाम को सूर्यास्त के बाद भगवान मंगल देवता का पूजन करना चाहिए। मंगल का जो बीज मंत्र है ओम क्राम क्रीम क्रोम सा भौमाय नमः, इस मंत्र का शाम को पूजा के बाद रुद्राक्ष की माला से इस मंत्र का कम से कम चार माला जाप करना चाहिए और चार माला जाप करने से मंत्र की शक्ति जागृत होती है। और व्रत कथा का पाठ और चालीसा का पाठ, ये सारी चीजें हनुमान जी के नाम पर करना चाहिए। और उसके बाद भगवान श्री हनुमान जी की आरती करें, हनुमान जी को भोग लगा करके ही भोजन ग्रहण करें, ये ध्यान रखना है। मंगलवार का व्रत में ये ध्यान रखें कि नमक का सेवन वर्जित है और केवल एक ही समय भोजन करने का विधान है। सबसे बड़ी बात है कि व्रत के दिन व्रती को ब्रह्मचर्य का पालन अवश्य करना चाहिए, इससे हनुमान जी की कृपा प्राप्त होती है। और इसके साथ ही माताएं अगर लाल रंग की चूड़ियां देवी भगवती दुर्गा को अर्पित करें तो घर में जितने भी कलह क्लेश हैं उन सभी का समन होता है और घर में सुख समृद्धि का वास निरंतर रूप से हो जाता है।
तो आपने घरेलू स्त्रियों की बात करी, सुहागन स्त्रियों की बात करी, तो अगर ये पत्नी ये व्रत कर रही है तो किन बातों का ध्यान रखना चाहिए?
जी देखिए, जहां पर हम पत्नी की बात करते हैं तो सबसे पहले उसका विधान बता दूं कि पत्नी अपने पति के नाम पर व्रत करने का संकल्प लेकर के और व्रत को आरंभ करे। धर्म पत्नी अगर व्रत करे तो पति नारियल का प्रसाद अपने धर्म पत्नी के हाथों में अर्पण करे। और जो मंगल का बीज मंत्र है ओम क्राम क्रीम क्रोम सा भौमाय नमः, इस मंत्र का 21 बार उच्चारण तो अवश्य करना चाहिए। संभव हो सके तो दिन भर आप इस मंत्र का मानसिक रूप से जाप कर सकते हैं। लाल रंग के वस्त्र का दान करना बेहद शुभ होता है। इसमें हलवा, चना और गुड़ का प्रसाद बांटना बेहद फलदायी होता है। मंगलवार के व्रत की पूर्ति इन्हीं तीन चीजों से हो जाती है।
और अगर मांगलिक दोष है जिन लोगों को और उस दोष को दूर करने के लिए इस तरह का व्रत कर रहे हैं, तब किन बातों का ध्यान रखें?
देखिए, मांगलिक दोष हमेशा इस बात को समझें कि मंगल दोष के प्रभाव से ही, मंगल से ही मांगलिक दोष होता है। एक चार सात आठ बारह भाव हैं, इनमें मंगलिक होता है। तो मंगलवार के दिन लाल आसन पर बैठ करके मंगल देवता का पूजन करें और उसके साथ ही लाल पुष्प चढ़ा करके पूजा स्थल पर एक चौमुखा दीपक जलाने से और इस मंत्र का जो मंत्र दे रहा हूं उसका उच्चारण करने से ये व्रत पूर्ण होता है।
ओम क्रौम यम रम लम यम वम भौमाय नमः, इस मंत्र का जाप करना चाहिए। और गूगल की धूप जला करके मूंगा की माला से मंत्र का जाप करना चाहिए। मूंगा पहनने का विधान भी है, लेकिन यहाँ पर जाप का विधान भी उसी माला से है। लाल रंग के आसन पर बैठ करके और ये ध्यान रखें पूर्व दिशा की ओर मुख करके मंत्र का सात माला जाप करना चाहिए। फलों का प्रसाद अर्पित करके गुड़ और मेवे का प्रसाद भक्तों में बांटें। और इसके बाद आप मंगल की शक्ति, जिस प्रकार आप जानते हैं नवग्रहों में सबसे शक्तिशाली ग्रह अगर कोई है तो मंगल है, और शनि का नंबर उसके बाद आता है, तो सबसे शक्तिशाली ग्रह की कृपा आपको प्राप्त होगी।
तो यहाँ पर शास्त्री जी कहा जाता है कि किसी भी व्रत की कल्पना तब तक नहीं की जाती या वो पूर्ण तब तक नहीं होता जब तक उद्यापन सही तरीके से ना किया जाए। तो उद्यापन की विधि आप बताइए।
देखिए, उद्यापन की विधि उतनी ही नितांत आवश्यक है जानना जितना कि मंगलवार के व्रत का विधान जानना आवश्यक है। तो मैं आपको बता दूं कि जातक को चाहिए कि तीन, पांच, सात, ग्यारह या इक्कीस मंगलवार का व्रत करके और उसके बाद उसका उद्यापन करने का विधान है। और सबसे बड़ी बात बतला दूं, अगर आपने इक्कीस व्रत किया है तो इक्कीस, सात व्रत किया है तो सात, ग्यारह व्रत किया है तो ग्यारह, जितने व्रत किया हो उतने नारियल हनुमान जी या देवी दुर्गा के मंदिर में अर्पण करना चाहिए। पंचामृत चढ़ा करके सिंदूर का दान करें, गरीबों या ब्राह्मणों को भोजन कराएं, मंदिर में लाल रंग की ध्वजा चढ़ाएं और उद्यापन, उद्यापन के दिन लाल चंदन की माला गले में धारण करें। और जितने व्रत किया है उतने ही दिन बाद जो है, सात दिन बाद जो है उसको उतार करके बहते जल में प्रवाहित कर दें। इतना करने से इस मंत्र की जो मंगलवार का व्रत है इसके उद्यापन की कार्य सिद्धि हो जाती है।
अगर शीघ्र विवाह हेतु ये व्रत कर रहे हैं, यानी कि यही कामना है, तब किस तरह से इस व्रत को किया जाए, कौन से मंत्रों का उच्चारण जरूरी है इसमें?
जी निश्चित रूप से देखिए, जब हम मंगलवार की बात करते हैं तो मंगल ग्रह अगर लग्न में, बारहवें या सातवें भाव पर बैठा हो तो विवाह में बहुत बड़ी समस्या उत्पन्न करता है। तो मंगलवार को भगवती दुर्गा का मानसिक रूप से ध्यान करना चाहिए। सुबह से ही व्रत आरंभ कर दें और गुलाब जल में मिश्रित जल से स्नान करके पूजा का व्रत जो है ये आरंभ करना चाहिए। हाथ में जल लेकर के और जो मंत्र दे रहा हूं, ओम दुर्गा देव्यै नमः त्वम चरणे अर्पणम अस्तु, इस मंत्र का उच्चारण करते हुए भूमि पर जल को छोड़ दें और देवी को गुलाब और गेंदे के पुष्प अर्पित करके व्रत के दौरान फलाहार रह करके या दूध का सेवन करने से इस व्रत की जो है इस मनोकामना की सिद्धि होती है। ये मंत्र जो है इसको ठीक से समझें। ओम ह्रीं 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 हुम नमः, ये देवी के मंत्र को जो है शाम को पूजा के बाद मंत्र का पांच माला जाप करना चाहिए। और मंत्र जाप के लिए गुलाबी रंग के आसन का प्रयोग अगर आप करें तो ये बेहद और भगवती दुर्गा की उपासना में गुलाबी रंग का अपने आप में महत्व है। पूर्व दिशा की ओर मुख करके लाल चंदन की माला से मंत्र का जाप करें, खीर का भोग लगाएं और स्वयं भी प्रसाद ग्रहण करें, व्रत खोलें।
किसी भी व्रत में ब्रह्मचर्य का पालन करना, संयम नियम, आचार विचार व्यवहार का पालन करना आवश्यक होता है। सात मंगलवार का व्रत करना बेहद लाभकारी है, इससे मनुष्य की कामनाएं सिद्ध हो जाती है।
तो शास्त्री जी आपको बता रहे थे कि मंगलवार के दिन अगर आप व्रत रखते हैं, अलग-अलग मनोकामनाएं अगर आपकी हैं इस व्रत को लेकर, तो किस तरह से मंत्रों का उच्चारण किया जाए, किन बातों का ध्यान रखा जाए। लेकिन फिलहाल यहाँ पर हमें रुकना होगा एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद जब वापस लौटेंगे तो बात करेंगे कि अगर अकाल मृत्यु को दूर करना हो तो किस तरह से मंगलवार को रखें व्रत। लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। हम बात कर रहे हैं मंगलवार के दिन व्रत रखने की विधि की, किस तरह से अगर आपको अकाल मृत्यु को अब दूर रखना हो तो कैसे व्रत किया जाए मंगलवार के दिन, ये शास्त्री जी से जान लेते हैं। शास्त्री जी, किन बातों का रखें ध्यान?
जी देखिए, हमारे संकटों से मुक्ति के लिए हमारे ऋषियों ने स्नान, जप, दान, ये सभी बातों का वर्णन किया। उसमें व्रत भी महत्वपूर्ण होता है। मंगलवार को हनुमान जी और मंगल देवता का मानसिक रूप से पूजन करने का विधान किया है। और उसके लिए सबसे पहले स्नान की बात आपको बता दूं कि कपूर मिश्रित जल से स्नान करना चाहिए और व्रत का इसके बाद आरंभ करें। हाथ में जल लेकर के ओम हंग हनुमते नमः, ये हनुमान जी का बड़ा सिद्ध मंत्र, ओम हंग हनुमते नमः तुम चरणे अर्पणम अस्तु, इस मंत्र का उच्चारण करते हुए जल को भूमि पर छोड़ देना चाहिए और दो पंचमुखी रुद्राक्ष गले में धारण करें। व्रत के दौरान ज्यादा बोलने से आपको परहेज करना चाहिए। बोलने से मनुष्य के कई अपराध, असत्य भी उच्चारण होता है। जितना कम बोलेंगे उतना ही अच्छा है। ओम मंत्र है ओम हों जुनसा हुम, ये मंत्र का जो है शाम के बाद, पूजा के बाद मंत्र का सात माला जाप करना चाहिए सायंकाल के समय। मंत्र जाप के लिए पीले रंग के आसन का प्रयोग करें। उत्तर दिशा की ओर मुख करके रुद्राक्ष की माला से मंत्र का जाप करना चाहिए। ताजे फलों का भोग लगा करके स्वयं भी प्रसाद ग्रहण करें और व्रत को खोलें। ये ध्यान रखें कि ब्रह्मचर्य का पालन करें, संयम नियम का पालन करते हुए लगातार कम से कम पांच मंगलवार का व्रत करें। इससे आपकी अकाल मृत्यु का भय हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा।
तो ये तो बात हो गई अकाल मृत्यु की, लेकिन जो लोग निसंतान हैं, संतान की प्राप्ति चाहते हैं, वो किस तरह से इस व्रत को करें और किस तरह से मंत्र पढ़ें?
जी देखिए, संतान प्राप्ति में मंगलवार का बड़ा ही महत्वपूर्ण होता है। जिसके पंचम भाव पर मंगल होता है उसको एक पुत्र की प्राप्ति अवश्य होती है, शेष कन्याओं की प्राप्ति होती है। मंगलवार को दुर्गा जी का मानसिक रूप से ध्यान करने का विधान है भगवती जगदम्बा का, और देवी दुर्गा का ध्यान करते हुए व्रत को आरंभ करना चाहिए। लाल केसर गुलाब जल में मिला करके और स्नान करने का विधान है। उसके बाद संकल्प करें, हाथ में जल लेकर के ओम दुर्गा देव्यै नमः तुम शरणे अर्पणम अस्तो, ऐसा उच्चारण करते हुए जल को भूमि पर, जमीन पर छोड़ देना चाहिए। और देवी को पुष्पों की माला से एक छोटा त्रिशूल अर्पित करने से भगवती जगदम्बा प्रसन्न होती हैं।
और जो मंत्र है उस मंत्र को समझे, ओम ह्रीं ह्रीं दुम ह्रीं ऐं मातृके नमः। सायंकाल के समय पूजा के बाद मंत्र की सात माला जाप करें और मंत्र जाप के लिए पीले रंग के आसन का प्रयोग करें। देखिए, हमारे धर्म ग्रंथों में, कर्मकांड में आसन का बड़ा महत्व है, दिशा का बहुत बड़ा महत्व है। पूर्व दिशा की ओर मुख करके रुद्राक्ष की माला से मंत्र का जाप करें, खीर का भोग लगाएं, स्वयं भी प्रसाद ग्रहण करें और व्रत खोल दें। ब्रह्मचर्य संयम नियम का पालन करते हुए लगातार सात मंगलवार व्रत करने से इस मनोकामना की सिद्धि निश्चित रूप से हो जाती है।
चलिए, जिन लोगों को संतान नहीं है, संतान की प्राप्ति चाहते हैं या जिन्हें अकाल मृत्यु का भय सताता है, वो किस तरह से इस व्रत को रखें, ये शास्त्री जी ने हमें यहाँ को यहाँ पर बताया। लेकिन फिलहाल रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद जब वापस लौटेंगे तो इस व्रत से जुड़ी कुछ और बातें जानेंगे शास्त्री जी से, लेकिन फिलहाल देखते रहिए Aaj Tak. ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। हम जान रहे हैं यहाँ पर राजकुमार शास्त्री से किस तरह से मंगलवार व्रत का विधि विधान है, कौन सी बातों का रखें ख्याल, किन बातों से करें परहेज। अब बात कर लेते हैं आपके स्वास्थ्य की। अगर स्वास्थ्य लोगों को परेशान कर रहा है, रोगों से ग्रस्त रहते हैं और कभी भी पूर्णतः ठीक नहीं हो पाते हैं, तब किस तरह से इस व्रत को करें?
देखिए, मैं स्वास्थ्य की बात करता हूं, मंगल का इससे बहुत बड़ा घनिष्ठ संबंध है। स्वास्थ्य के लिए चाहिए कि मंगलवार के 21 व्रत करे, श्री हनुमान जी के मंदिर में चार मुख वाला सप्त धान्य के आटे का दिया बना करके जलाए, शुद्ध घी का दिया जलाए और श्री सुंदरकांड का पाठ करे। इतना करने से स्वास्थ्य में इसका बेहद प्रभाव पड़ता है। रक्त से संबंधित जितनी भी प्रकार की समस्याएं हैं वो मंगलवार के व्रत करने से निश्चित रूप से समाप्त हो जाती है।
चलिए शास्त्री जी, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए आपका। तो शास्त्री जी यहाँ पर बता रहे थे मंगलवार को व्रत एक, लेकिन कई सारे फल इसके होते हैं, कई सारे लाभ इसके होते हैं, लेकिन सही तरीके से व्रत रखना जरूरी है। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Aaj Tak.